Hello everyone, आज हम लोग पढ़ेंगे Break, Break, Break written by Alfred Lord Tennyson तो poet एक समुंदर के आगे बैठे हुए हैं और समुंदर की लहरों को वो देख रहे हैं और साथी साथ वो अपने दोस्त को याद कर रहे हैं वो सोच रहे हैं कि मैं कैसे अपने दोस्त की मौद का दुख एक्स्प्रेस करूँ सो poet कहा रहे हैं Break, Break, Break मतलब तोडो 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 ये समुंदर की लहरों को बोल रहे हैं Break, Break, Break और बोल रहे हैं ओ समुंदर इन cold grassy stones पर गिरो poet कहा रहे हैं काश मेरी जो टंग है न वो बोल पाती मेरे thoughts को जो मेरे अंदर उठ रहे हैं वो बोल पाते पर यहाँ पर बिल्कुल भी वो अपने दुख को एक्स्प्रेस नहीं कर पा रहे हैं बोल नहीं पा रहे हैं अब यहाँ पर poet एक मचली पकड़ने वाले लड़के को बोल रहे हैं वो कह रही हैं यह मचली पकड़ने वाले लड़कों के लिए बहुत ही अच्छा है मतलब समुद्र में जो लहरे उठ रही है न वो उनके लिए बहुत अच्छा है और वो कह रही है वो लड़का देखो कैसे चिला रहा है क्योंकि वो अपनी सिस्टर के साथ खेल रहा है और वो देखो शयलोर के लिए भी अच्छा है जो लहरे है न उनके लिए भी अच्छा है जो अपने नाओं में गाना गा रही है और जा रही है यहां पर poet थोड़े से जेलस हो रही है इन लोगों को देखकर क्योंकि इन लोग बहुत जादा happy है, खेल रहे है, अपने खुशी को express कर रहे है बट poet यहां पर अपने दुख को express नहीं कर पा रहे है अप poet कहा रहे हैं, जो बड़े बड़े ships हैं, वो मेरे आसपास होकर जा रहे हैं, गुजर रहे हैं वो अपने रस्ते जा रहे हैं, under the hill अब यहां पर poet बहुती जादा दुखी है, वो कह रहे हैं कि मेरे जो दोस्त है न, अब उसका हाथ यहां दिखाई नहीं दे रहा है उसका हाथ मानो ऐसा लग रहा है, यहां से गायब हो चुका है और उसकी साथी साथ आवाज भी नहीं आ रही है मैं उसकी आवाज को सुन नहीं सकता यहां पर बिल्कुल शान्ती च्छा चुकी है फिर से यहां poet बोल रहे है, break, break, break जो समुद्र की लहरे हैं, वो पत्थरों में जाकर बार-बार गिर रही है और उन पत्थरों को वो तोड रही है पानी जब टकराता है, तो वो थोड़े बहुत चिटक जाते है पत्थर, स्टोन, ठीक है तो poet कह रहे है, break, break, break poet कह रहे है, मैंने जो अपने दोस्त के साथ time spend किया है यहां पर, मतलब इस समुद्र के आज-स-पास वो अब लौट के वापिस कभी नहीं आएगा वो beautiful जो पल हम लोग ने गुजारे थे वो अब कभी वापिस लौट के नहीं आएंगे तो यहीं पर हम लोग की poem फिनिश होती है I hope कि आपको यह poem अच्छी लगी होगी अगर आपको यह poem अच्छी लगी है तो like किजएगा, subscribe किजएगा और share जरूर किजएगा Thank you